हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। मुकाबला है यहाँ पे पाकिस्तान बनाम श्रीलंका एंड ये खेला जाएगा वापस at the Rajiv Gandhi international stadium. ये यहाँ पे तीसरा मुकाबला है कुछ ही दिनों के अंदर एंड काफी इंटरेस्टिंग मैच यहाँ पे हमें देखने को मिलना चाहिए था। एशिया कप में हमने काफी मुका, क्लोज मुकाबला देखा था इन दोनों के बीच। एंड विन प्रेडिक्शन मेरी इस गेम के लिए I think Pakistan are slight favourites क्योंकि Sri Lanka are not fully equipped with their full side and काफी इंजरी कंसर्न्स है उनके, इवन दो एक बड़ी news likely on one big player coming in. So ensure आप प्रीव्यू एंड तक देखिएगा। इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी सेम रहेगी एंड हम सेम ऐप्स यूज करेंगे। सारे ऐप्स के लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहां पे जाके आप बिल्कुल साइन अप कर सकते हैं। उसके अलावा remember to join us at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram. Final teams update सब कुछ आपको वहीं पे मिल जाएंगी। And like always start with the like button and comment, share and subscribe. Bell icon hit करिएगा so that you get all the notifications of all the videos. Weather report clear है इस गेम के लिए, वापस एक पूरा मुकाबला यहाँ पे हमें देखने को मिलना चाहिए। So no concerns on this front. And pitch report की बात करें, फ्लैट बैटिंग ट्रैक्स हमें देखने को मिली है, यहाँ पे काफी रन भी बने हैं। बट एक जो इंटरेस्टिंग चीज हमने देखी है यहाँ पे वो ये है कि थोड़ा बहुत होल्ड है in the afternoon for the spinners. तो समझिए अगर तीक्षणा फर्स्ट इनिंग्स में आके यहाँ पे बॉलिंग करते हैं अंडर the सन तो उन्हें थोड़ा सा होल्ड मिल सकता है। आर्यन दत्त ने जो दोनों गेम्स में पहले बॉलिंग की काफी इंप्रेसिव लगे थे विद the ball. सो इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा कि कुछ होल्ड बिल्कुल हो सकती है in the track, specially for the spinners while bowling first. उसके अलावा ये दोनों ऐप्स बिल्कुल साइन अप करेगा। No GST apps and Exchange22 is also a no TDS app. So ensure that you sign up on both these apps. एक जो बड़ी न्यूज जैसे मैं कह रहा था, Maheesh Theekshana is expected to be back today and ये एक बहुत बड़ी न्यूज है श्रीलंका के लिए क्योंकि ओपनर्स ही दोनों पाकिस्तान के लेफ्ट हैंडर्स है। वाइल तीक्षणा का रिकॉर्ड राइट हैंडर्स के सामने इवन थोड़ा ज्यादा अच्छा है, बट लेफ्ट हैंडर्स के सामने भी पोटेंट है बहुत ज्यादा इनके पास। पाकिस्तान एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11, कुछ खास चेंजेस नहीं एक्सपेक्ट कर रहा हूं मैं अनलेस इनको मोहम्मद वसीम को खिलाना है in place of Hasan Ali. उसके अलावा काफी सिमिलर लाइनअप मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं। And as far as Sri Lanka is concern, Maheesh Theekshana आ सकते हैं either in in place of either of the three pacers. And तीनों पेसर्स का जो दिन था काफी खराब था, इवन दो दिल्ली की वो पिच ही ऐसी थी कि सारे बॉलर्स ने वहां पे रन खाए थे। तो ऑल एंड ऑल दोनों टीम्स की लाइनअप्स काफी सिमिलर है। अगर आपको देखना है तो आप पॉज करके देख सकते हो, but nothing much to add over here. फिर चलते हैं पाकिस्तान के प्लेयर वन पेजेस की तरफ। तो स्टार्ट करेंगे इमाम उल हक के साथ। इनका फॉर्म कुछ खास नहीं रहा है ऑफ लेट। अगेंस्ट नेदरलैंड्स भी एक बाउंसर पे आउट हुए थे, तो यहाँ पे भी uh, श्रीलंका के पास कुछ पोटेंट पेसर्स हैं, महेश तीक्षणा है जो इन्हें परेशान कर सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। मेरे लिए अभी के लिए एक फिफ्टी फिफ्टी पिक होंगे।
फर्स्ट बैटिंग में फिर भी कंसिडर किया जा सकता है, but I don't know, I am not too sure, क्योंकि काफी अच्छे ऑप्शन है इस मुकाबले में। फखर जमान फॉर्म बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा है, प्रॉब्ली मेरे बेस टीम में जगह नहीं मिले अनले इन्हें, अनलेस एक बहुत ही फ्लैट पिच हो या चेज में अगर हमें लग रहा है कि हाई स्कोरिंग चेज होगी तो वो हिसाब से इन्हें पिक किया जा सकता है। एल्स जो फॉर्म है बिल्कुल भी इनके फेवर में। बाबर आजम एक अच्छे खिलाड़ी, अपना समय लेके खेलते हैं, वो हिसाब से फैंटेसी वैल्यू हमें अच्छे खासी मिल जाती है। वापस इनके सामने नेदरलैंड्स की प्लानिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी एंड इन्हें जल्दी कॉट आउट कराया था। वापस तीक्षणा इन्हें बिल्कुल टारगेट करेंगे, बट बेस टीम में इन्हें छोड़ के बिल्कुल भी पॉइंट नहीं बनेगा। मोहम्मद रिजवान एक अच्छी पिक है, Matchups भी अच्छे हैं, श्रीलंका के बॉलर्स के सामने इनके नंबर्स भी काफी अच्छे हैं, अच्छे स्ट्राइक रोटेटर हैं, विकेट कीपर हैं, तो ओवरऑल आपकी फैंटेसी वैल्यू यहाँ से काफी अच्छी हो जाती है। सौद शकील ये मेरे प्लेयर टू वॉच आउट थे इन द लास्ट गेम, इन्होंने बिल्कुल दिखा दिया क्यों। अगर आप वापस एक कोलैप्स जल्दी एक्सपेक्ट कर रहे हो तभी इन्हें ट्राई किया जा सकता है, एल्स अगर जब जल्दी विकेट्स नहीं गिरते तो इनका नंबर और भी नीचे भेजा जा सकता है, क्योंकि आएंगे इफ्तिकार अहमद जो एक बहुत ही हैंडी पिक है, वापस ऑफ स्पिन के साथ भी यूज किए जाएंगे, तो ओवरऑल आपको वैल्यू इनसे काफी अच्छी मिल जाती है। एंड I think इस गेम में भी यूज किए जा सकते हैं विद ऑफ स्पिन। पहले बैटिंग करते हैं तो इन्हें बिल्कुल कंसिडर करूंगा। शादाब खान की बात करें, सेकंड बॉलिंग में एक बहुत अच्छी पिक बन जाते हैं, in fact captain vice captain की पिक बन जाते हैं, बट फर्स्ट बॉलिंग में उल्टी तरीके से कभी कभार ड्रॉप कैंडिडेट भी बन जाते हैं। काफी बॉल को शॉर्ट पिच करते हैं एंड जब आप अंडर प्रेशर नहीं होते तो उन बॉल्स को आप हिट अवे फॉर 4 या 6 कर देते हो। अभी के लिए टीम में मैंने जगह ढूंढेंगे, but based on the toss ये बात बिल्कुल चेंज हो सकती है। मोहम्मद नवाज की बात की जाए, लेफ्ट आर्म स्पिनर है, बहुत ही रिस्ट्रिक्टिव काइंड ऑफ स्पिनर है, जैसे सैंटनर है, स्टंप टू स्टंप डालते हैं एंड विकेट्स लेने का ये तब लेते हैं जब ज्यादा प्रेशर होता है बैटिंग टीम की तरफ। ये कब होगा? जब सेकंड इनिंग्स में एक रन चेज होगी, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। In terms of Mohammad Nawaz maybe second bowling में मैंने लेके जाऊं। फिर आते हैं शाहीन अफरीदी की तरफ, one of the top bowlers. वापस इनका एक रिसेंट फॉर्म कंसर्न है, नेदरलैंड्स के सामने भी बिल्कुल भी ये फ्लो में नहीं लगे with the ball, up front भी मूवमेंट नहीं मिला, बट क्योंकि जो, स्टे, जो स्टेचर है इनका एंड श्रीलंका के सामने भी जो बैटर्स हैं इनका रिकॉर्ड अच्छा है, अभी के लिए इन्हें छोड़ना बहुत ज्यादा रिस्की बन जाता है। हसन अली आई थिंक ठीक ठाक डाला in the last game, Shaheen Afridi को आउट बॉल किया था, बट इनका जिस टाइप की बॉलिंग एंड परफॉर्मेंस है बहुत ही ज्यादा इनकंसिस्टेंट है, इरेटिक है, कभी अच्छा डालेंगे कभी खराब डालेंगे। मे बी फर्स्ट बॉलिंग में मेरी टीम में जगह पालें। हैरिस रॉफ वापस इनका फॉर्म भी एक कंसर्न है, ये I think Pakistan की पूरी बॉलिंग लाइनअप का वही प्रॉब्लम है, फॉर्म। हाई पेस बॉलर हैं तो एक्स फैक्टर है, हमें पता है कि हाई पेस श्रीलंका को रैटल कर सकता है, तो इन्हें छोड़ूंगा तो नहीं, बट जीएल में आप इन्हें बिल्कुल रोटेट आउट कर सकते हो। Mohammad Wasim unlikely to play, खेलेंगे तो in place of Hasan Ali and Abdullah Shafique अगर खेलेंगे, अगर इन्हें लगता है कि फखर जमान के साथ इनका टाइम हो चुका है एंड बहुत ट्राई कर चुके हैं, तो फिर अब्दुल्ला शफीक हसन अली की जगह पे खेल सकते हैं, रादर फखर जमान की जगह में खेल सकते हैं। Remember to join the MyMaster11 leader board. यहाँ पे आप 30 टीम्स बना सकते हो, आपकी जो बेस्ट पॉइंट्स वाली टीम है वो काउंट की जाएगी इन द लीडर बोर्ड।
तो समझिए मैंने पहले गेम में थर्टी टीम्स बनाए, दूसरे गेम में थर्टी टीम्स बनाई, वही हिसाब से मेरी टॉप टीम्स के पॉइंट्स काउंट किए जाएंगे इन the leader board. And जो आपको की कंसिस्टेंसी होगी रिवॉर्ड होगी। बहुत लोग ऐसे होंगे जो एक आध गेम बीच में मिस कर देंगे, जो एक आध गेम में टीम एडिट करना भूल जाएंगे, एंड वहां पे अगर आप कंसिस्टेंट हो तो आप रिवॉर्ड किए जाओगे विद these prizes. तो इंश्योर कि आप सब बिल्कुल पार्टिसिपेट करें। ऐप का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अब चलते हैं श्रीलंका के इंडिविजुअल प्लेयर वन पेजेस की तरफ। तो स्टार्ट करेंगे विद पाथुम निसंका। I think इनका रीसेंट फॉर्म काफी एवरेज रहा है। फर्स्ट इनिंग्स में कुछ कंसर्न्स होती हैं इन्हें, एंड हाई क्वालिटी पेस के सामने तकलीफें हो सकती हैं जो शाहीन अफरीदी के पास है। बट ऐसे टाइप के प्लेयर हैं कि फैंटेसी वैल्यू के हिसाब से अपना समय लेके खेलते हैं, तो बिल्कुल इन्हें आप ट्राई कर सकते हो in some teams. Kusal Perera recent form इनका अप एंड डाउन रहा है, वापस similar to the rest of the Sri Lankan top order. वापस इन्हें ट्राई किया जा सकता है अगर एकदम एक फ्लैट ट्रैक हो एंड अपफ्रंट कोई भी मूवमेंट ना हो, क्योंकि अगर मूवमेंट होगी तो फिर इन्हें बिल्कुल तकलीफें होंगी। लास्ट गेम में इवन दो फ्लैट ट्रैक था, वहां पे एक अच्छी बॉल पे मार्को यानसन को आउट हो गए थे। कुशल मेंडिस का last game I don't think हम सब कुछ ज्यादा जल्दी भूलने वाले हैं। बहुत ही अच्छी पारी खेल के आए in the last game and attacking batter हैं। इनकी यही एक तकलीफ है कि कभी-कभी ये जो अटैक है इन्हें भारी पड़ जाता है। जीएल में इनमें इन पे बिल्कुल रिस्क लिया जा सकता है क्योंकि पाकिस्तान के पास एक क्वालिटी पेस बॉलिंग अटैक है। Next pick for the day Sadeera Samarawickrama. I think एक काफी ठीक ठाक पिक है ये भी। स्पिन को काफी अच्छा खेल लेते हैं तो वो हिसाब से एक अच्छी पिक बन जाते हैं। बट इन टाइप के कंडीशंस में आपको पेस खेलने वाला भी एक अच्छा चाहिए एंड मे बी आप कुछ टीम्स में इन्हें जीएल में बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। फिर बात करें चरित असलंका की, लास्ट गेम में साउथ अफ्रीका के सामने पेस काफी अच्छा खेला इन्होंने एंड फ्लैट कंडीशंस थे तो काफी रन भी मारे, साथ साथ में पार्ट टाइम ऑफ स्पिन भी करते हैं, बिल्कुल इन्हें कुछ टीम्स में कंसिडर किया जा सकता है। फिर चलते हैं धनंजय डिसिल्वा की तरफ। अब जैसे मैंने कहा था इनकी एक ही मेन वीकनेस है वो ये एक के बाद एक शॉट के लिए जाते हैं। अब लास्ट गेम में तो ऑब्वियसली प्रेशर था ऑफ the chase, तो उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था, बट वही हमने लास्ट गेम में भी देखा कि शॉट एक के बाद एक गए है एंड वहीं पे अपनी विकेट इन्होंने दे दी। ऑफ स्पिन के भी सिर्फ चार ओवर्स किए, एज वहां पे जो कंडीशंस थे काफी फ्लैट थे, बट हैदराबाद में कंडीशंस उतने फ्लैट नहीं होंगे, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि यहाँ पे ज्यादा ओवर्स हमें धनंजय से देखने को मिलने चाहिए, एज शनाका ने इनके छह ओवर्स लास्ट गेम में डाल दिए थे। शनाका ने लास्ट गेम में अच्छा खेला था, बट इस टाइप की पिच हर ग्राउंड पे नहीं होगी एंड उसके अलावा लास्ट गेम के अलावा इनका कुछ फॉर्म खास नहीं रहा है। मैं नहीं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इस गेम में ये वापस छह ओवर्स डालेंगे एंड मे बी तीन से चार ओवर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इनसे। फिर चलें दुनित वेल्लालगे की तरफ, बहुत ही इंप्रेसिव स्पिनर है। लास्ट गेम में टफ कंडीशंस थी, फिर भी I think अपना आपा काफी समय तक पकड़ के रखा है इन्होंने एंड इस गेम में प्रॉब्ली पूरा कोटा इन्हें करना चाहिए एंड लेफ्ट आर्म बैटिंग थोड़ी बहुत स्टेबल आप रन एक्सपेक्ट कर सकते हो इनसे डाउन the order.
And remember to use the Exchange22 leader board. यहाँ पे आपको मिल रहे हैं कुछ टॉप प्राइजेस, तो बिल्कुल पार्टिसिपेट करिएगा। लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, so remember to take part there. And also keep in mind कि Exchange22 पे ना आप टीडीएस भरते हो ना आप भरते हो जीएसटी। सो I think बहुत अच्छे ऑफर्स हैं आपके लिए on the Exchange22 app. Remember to sign up. Maheesh Theekshana, big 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 inclusion for Sri Lanka in this game, वापस आएंगे एंड बहुत बड़ा इम्पैक्ट क्रिएट कर सकते हैं फर्स्ट इनिंग्स में भी, सेकंड इनिंग्स में ज्यादातर, and lot of LBW bonus point. इस बात पे ट्रस्ट करिएगा कि ये बहुत स्टंप्स को हिट करते हैं, तो जब बैट्समैन आउट होंगे तो आपको बोनस पॉइंट्स देके जाएंगे। फ्लैट ट्रैक्स पे जो स्पिन, जो टीम स्पिन अच्छा खेलती है फर्स्ट बॉलिंग में आप इन्हें में रिस्क ले सकते हो, बट क्या मैं इस ट्रैक पे पाकिस्तान के सामने वो रिस्क लूंगा? Maybe not, specially in this track तो पहली बॉलिंग में भी थोड़ा सा होल्ड होता है, तो probably not worth the risk unless कोई ऐसा कह जाए कि इनकी फिटनेस पूरी नहीं हो या ऐसा कुछ। कासुन रजीता लास्ट गेम में ना ही इन्होंने बॉल के साथ ठीक ठाक कंट्रीब्यूट किया, फील्डिंग भी की, थोड़ी बहुत बैटिंग भी की, जो एक सरप्राइज एलिमेंट था, तो बिल्कुल आप इन्हें कुछ टीम्स में ट्राई कर सकते हो, बट उसके अलावा I think एक ठीक ठाक पिक है ऐसी ग्राउंड पे। दिलशान मधुशंका एक अच्छी पिक है, लेफ्ट आर्म पेसर है एंड बहुत ज्यादा आपको वैल्यू मिल सकती है इनसे, क्योंकि इनकी जो एंगल है थोड़ी यूनिक है, बट इनका जो यूटिलिटी होता है कब होता है, जब फर्स्ट इनिंग्स में थोड़ी मूवमेंट होती है। मे बी इस ट्रैक पे उतनी मूवमेंट ना हो, बट I think एक अच्छे पिक है। I am not sure कि खेलेंगे भी या नहीं इस गेम में। मतीशा पथिराना, जैसे मैंने कहा, बहुत इरेटिक हो सकते हैं। लास्ट गेम में वापस इन्होंने wides down the leg side डाली, जो मैंने आपको लास्ट गेम में मेंशन किया था, बट फर्स्ट बॉलिंग में क्या मैं इन्हें छोड़ूंगा, अभी भी नहीं छोड़ूंगा। जिस टाइप की इनकी एक्शन एंड बॉलिंग है, एक बहुत अच्छा चांस है इन्हें विकेट्स लेने के लिए। तो मतीशा पथिराना मेरी बेस टीम में पहले बॉलिंग में फिर भी रहेंगे। Lahiru Kumara unexpected to play, but खेलेंगे तो एक हैवी बॉल डालते हैं, बिल्कुल मैं इन्हें कुछ टीम्स में ट्राई करूंगा। Dimuth Karunaratne also unlikely to play, last game में इसलिए मेंशन किया था। कुशल परेरा के कुछ इंजरी कंसर्न्स थे। अब ये दोनों टीम्स रिसेंटली ओडीआईज में कुछ खास मिली नहीं है, हेंस कुछ खास Matchups भी नहीं है। जो ज्यादा Matchups हैं वो बैटर पॉजिटिव Matchups हैं, बट ये जो एक इंटरेस्टिंग मैचअप है, वाइल सिर्फ नौ बॉल का ही मैचअप है ये, बट बाबर एक बार आउट हो चुके हैं। जो मैंने बाबर वर्सेस वेल्लालगे की बैटल्स देखी इन दी एलपीएल, वहां पे भी कुछ ठीक ठाक परफॉर्मेंस हुए, वेल्लालगे ने उन्हें पकड़ के रखा है एंड हेंस ये एक इंटरेस्टिंग मैचअप हो सकता है in the middle overs. While numbers इसे नहीं सपोर्ट करेगा, बहुत छोटा सैंपल साइज है, but just out of observation and जैसे मैंने बाबर को देखा इन फ्रंट ऑफ स्पिनर्स, अगर वेल्लालगे को जल्दी लाया जाए तो कुछ इंपैक्ट वहां पे बनाया जा सकता है। अब चलते हैं हमारी बेस टीम, और बेस टीम से पहले ensure that all of you participate in the free contest. ना ही ये सिर्फ पाकिस्तान श्रीलंका के गेम में, इंग्लैंड बांग्लादेश के गेम में भी ये फ्री कॉन्टेस्ट है, तो इंश्योर आप सब पार्टिसिपेट करें, nothing to lose. So ensure आप सब मल्टीपल टीम्स बनाएं जब भी वो ऑप्शन भी खुल जाए।
तो बनाते हैं हमारी आज की बेस टीम। कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करें, मोहम्मद रिजवान एंड कुशल मेंडिस दोनों कीपिंग करेंगे, दोनों बैटिंग करेंगे एंड मिडिल ऑर्डर में दोनों से अच्छी वैल्यू भी मिलनी चाहिए। मेरा एक गट फील है कि कुशल मेंडिस में भी थोड़ा स्ट्रगल करें in front of Pakistan pace, as इस पिच पे थ्रू the line shots खेलना उतना आसान नहीं होगा। Just a gut feel call, GL में आप इसे बिल्कुल ट्राई करेगा। बैटिंग सेक्शन की बात करें, जैसे मैंने कहा बाबर बिल्कुल मैं बेस टीम में रखूंगा, बट वो अर्ली स्ट्रगल्स को आप रूल आउट मत करेगा इन फ्रंट ऑफ वेल्लालगे। उसके अलावा निसंका, जमान, इमाम सब 50-50 चॉइसेस लग रहे हैं मुझे अभी के लिए, तो मैं ऑलराउंडर्स पहले स्टैक अप करूंगा एंड फिर वापस यहाँ पे आऊंगा। शदाब खान बिल्कुल मेरी टीम में रहेंगे। Dhananjay de Silva, Dunith Wellalage based on the track and based on the input में जो मैं इन दोनों से एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इस मुकाबले में। मोहम्मद नवाज सेकंड बॉलिंग करते हुए, इफ्तिखार अहमद फर्स्ट बैटिंग करते हुए। शाहीन अफरीदी, हैरिस रॉफ ये दोनों मेरी टीम में बिल्कुल रहेंगे। महेश तीक्षणा now that खेल रहे हैं, बिल्कुल मेरी टीम में जगह पाएंगे। तो मेरी जो जीएल रोटेशन होगी इन्हीं प्लेयर्स के अराउंड होगी। अब जो मेरी जो लास्ट दो स्लॉट्स है उनमें मैं किन प्लेयर्स को लूंगा, मुझे इमाम थोड़े से सेफ पिक लग रहे हैं, जो हिसाब से खेलते हैं अपना समय लेके खेलते हैं, I think एक ठीक ठाक पिक इमाम यहाँ पे हो सकते हैं। उसके अलावा अब जो आपकी लास्ट पिक बन जाती है, पाथुम निस्संका भी इमाम वाले जो कैटेगरी में उसी में आते हैं, जो स्टार्टिंग में थोड़ा समय लेके खेलते हैं एंड बाद में एक्सेलरेट करते हैं। ऐसे kind of players fantasy value आपको अच्छी देके जा सकते हैं, हेंस अभी के लिए मेरी टीम में रहेंगे। अगर अब कौन से प्लेयर्स पे मैं अनसर्टेन हूँ based on the kind of form there, Pathum Nissanka and Imam ul Haq, and GL में गट फील पे कुशल मेंडिस एंड बाबर आजम। तो इन प्लेयर्स को आप बिल्कुल रोटेट आउट कर सकते हो। एंड आप रोटेट इन किसको करोगे यहाँ पे, मथीशा पथिराना एक अच्छी पिक है, कासुन रजीता एक ठीक ठाक पिक है, दिलशान मधुशंका अगर पहले बॉलिंग करते हैं and Lahiru Kumara even while bowling second, बहुत हैवी बॉल डालते हैं वो, इस बात का ध्यान रखिएगा। Hasan Ali while bowling first. Iftikhar का आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, मोहम्मद नवाज का आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ आप क्या सिचुएशंस में उन्हें ट्राई कर सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो मुझे ऐसा कोई पिक यहाँ पे खास कन्विंसिंग नहीं लगा, बट बेस्ड ऑन जैसे रिजवान ने खेला इन द लास्ट गेम वो मुझे एक अच्छी चॉइस लगे। हेंस अभी के लिए मेरे जो कैप्टन होंगे वो रिजवान होंगे, एज मुझे पता है कि अगर जल्दी भी आउट हो गए कीपिंग से कुछ मुझे पॉइंट्स दे के जा सकते हैं। वाइस कैप्टन की बात करें, I think Babar, Kusal Mendis दोनों अच्छी पिक्स है। बाबर एक सेफ कैप्टनसी पिक भी बनेंगे। आपको पता है कि जब तक गेम शुरू होगा मे बी मैं कोई बॉलर या ऑलराउंडर की तरफ चला जाऊं, बट शदाब एंड धनंजय दोनों में से जो भी सेकंड बॉलिंग करता है वो भी एक अच्छी वाइस कैप्टनसी की चॉइस बन सकता है। अभी के लिए मैं जा रहा हूँ with Dhananjay, but this can obviously change based on the toss. I am the reason for going with this captain is क्योंकि मैं कन्विंस नहीं हूँ विद the Pakistan top three की कौन कब चलेगा या नहीं, एंड श्रीलंका के भी टॉप ऑर्डर के कुछ कंसर्न्स है।
हेंस मुझे ऐसा लगता है कि विद रिजवान वो ऐसे टाइप की प्लेयर हैं कि पहले 20 रन में तो ज्यादातर रिस्क लेते ही नहीं है एंड आएंगे किसके सामने, धनंजय एंड वेल्लालगे के सामने। उन्होंने स्पिन को नर्डल करना बहुत पसंद है, हेंस मुझे लगता है कि काफी एक सेफ पिक वो बन सकते हैं। उसके अलावा आपको ज्यादा सेफ जाना है बेस्ड ऑन सिलेक्ट परसेंट तो आप बाबर के साथ बिल्कुल जा सकते हो। अब चलते हैं आज के जीएल ऑप्शन। तो जीएल ऑप्शंस की बात की जाए, low select dark horse picks Pathum Nissanka already बता चुका हूँ, क्यों धनंजय डिसिल्वा भी ऑलरेडी बता चुका हूँ। पथिराना अगर पहले बॉलिंग करते हैं, high select drop risk bomb Asalanka, maybe उन्हें अपॉर्चुनिटी उतने ना मिली इन उतनी ना मिले in this game. And Iftikhar Ahmed while batting first, okay this is reverse pick, Iftikhar Ahmed while batting first is a low select dark horse pick, not high select drop risk bomb, तो इस बात को बिल्कुल यहाँ पे कैंसिल आउट करेगा। And GL CVC options, batting first I think Shadab एक अच्छी पिक बन सकते हैं, सेकंड बॉलिंग में इनका इंपैक्ट आ सकता है। Batting second bowling first Pathirana, both में Shaheen and Babar and obviously Rizwan जो मैं आपको उस सेक्शन में ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो ये है अभी के लिए मेरी बेस टीम, मेरे जीएल ऑप्शंस। अब चलते हैं आज के Exchange22 picks. Exchange22 picks की बात की जाए, Hasan Ali while bowling first at 44 decent value, Mohammad Nawaz while bowling second at 50 अच्छी वैल्यू आपको देके जा सकते हैं। फखर जमान मेरे लिए एक सेल कॉल बन सकते हैं इस गेम में, एज इतना उनका कुछ खास फॉर्म नहीं रहा है। एंड उसके अलावा I don't think any other picks are fitting in the budget. When we talk about the Sri Lankan side of things, यहाँ से अगर दासुन शनाका अगर आपको कोई भी इंडिकेशन मिलता है तो टॉस की 5 से 6 ओवर वापस करेंगे तो एट 38 एक ठीक ठाक चॉइस बन सकते हैं। उसके अलावा यहाँ से आपके पास है Pathirana when bowling first and Dilshan Madushanka when bowling first, Pathum Nissanka at 35 in both situations. Remember to sign up on Exchange22, link है video के डिस्क्रिप्शन में, and don't forget to join us on Telegram. जो भी फाइनल टीम्स अपडेट सब कुछ आपको वहीं पे मिलेंगी। Like, comment, share and subscribe, bell icon जरूर हिट करेगा and do comment with all your love. जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in.